Hello guys, welcome to my channel Madhu's kitchen में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हरे प्याज यानी कि Spring Onion की बहुत ही मज़ेदार, स्वादिष्ट और बहुत ही इजी रेसिपी, जिसे आप बहुत ही ज़्यादा पसंद करने वाले हैं। और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। जितना कि ये बनाने में आसान है, उतनी ही ज़्यादा ये खाने में भी टेस्टी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं hare pyaz ki sabji. तो सबसे पहले हमको यहाँ पर हरी प्याज चाहिए। ये देखिए, मैंने फ्रेश हरी प्याज ली है और ये मैंने आधा किलो प्याज ली है और इसको अच्छे से हमने साफ़ कर लिया है और धो लिया है। अब हम सारी प्याज को इसी तरीके से काट लेते हैं। इसी तरीके से हमने देखिए सारी प्याज को काट लिया है और इसी के साथ हमने दो आलू काट लिए हैं और साथ में एक टमाटर भी काट लिया है। तो सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है और अब उसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और उसको अच्छे से तड़कने देंगे। दो सूखी लाल मिर्च को तोड़कर डाल देंगे। लाल मिर्च को भी हल्का सा भून लेते हैं। और अब यहाँ पर दो पिंच हींग डाल देंगे और अब इसमें कटा हुआ आलू डाल देंगे। फ्रेंड्स, हमने इसमें प्याज नहीं डाला है क्योंकि हम hare pyaz ki sabji बना रहे हैं, इसलिए हमने सीधे इसमें डायरेक्ट आलू ही डाले हैं। और यहाँ पर हम आलूओं को भी लगातार चलाते हुए भूनेंगे ताकि आलूओं के ऊपर एक अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाए और आलू अच्छे से भुन जाए। जब आलू अच्छे से भुन जाता है तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए आलू को अच्छे से हम भून लेंगे। और यहाँ पर आलू भी अब अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। अब हम इसमें कटा हुआ टमाटर डाल देते हैं। टमाटर डालने के साथ साथ अब इसमें हम नमक भी डाल देते हैं। एक चम्मच हमने यहाँ पर नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। नमक डालने से टमाटर अच्छे से गल जाएगा, इसलिए हमने नमक डाल दिया है। अब इसको भी अच्छे से चला लेंगे। टमाटरों को भून लेते हैं अच्छे से आलूओं के साथ। और अब देखिए यहाँ पर टमाटर भी जो है भुनना शुरू हो गए हैं। इसी के साथ साथ अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। यहाँ पर हमने एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच Haldi powder डाल देंगे। अच्छे से सभी मसालों को मिक्स करते हुए भून लेंगे। लगातार चलाते हुए हमें इसको भून लेना है। और देखिए हमारा टमाटर भी अब गलना शुरू हो गया है। और अब यहाँ पर हम मसालों में थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे कि हमारा मसाला अच्छे से भुन जाएगा और आलू भी अच्छे से गल जाएगा। मसालों को हमको लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से भून लेना है। जब मसाला बहुत अच्छे से भुन जाता है तो सब्जी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए हमें मसालों को बहुत अच्छे से भून लेना है। और अब इस टाइम यहाँ पर हम इसमें एक चम्मच Kitchen king Masala डाल देंगे। अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं, इससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सब्जी में। अच्छे से मसाले को भून लेते हैं। और अब हमारा मसाला जो है बहुत अच्छी तरीके से भून चुका है। अब हम इसमें हरा प्याज डाल देते हैं। आलू भी अच्छे से पक चुके हैं। हरी प्याज को भी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। इसे भी चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए भून लेते हैं। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखिए, आपको बहुत ही पसंद आएगी और बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसलिए एक बार तो इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखिएगा।
ऐसे ही लगातार चलाते हुए इसको भी दो से तीन मिनट तक भून लेते हैं अच्छे से मसाले के साथ, ताकि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाए मसालों का। गैस की फ्लेम हमने मीडियम ही रखी है। मीडियम फ्लेम पर हम इसको भूनेंगे और प्याज भी अपना थोड़ा थोड़ा पानी छोड़ती है भूनते टाइम। स्लो फ्लेम पर अगर हम प्याज को भूनेंगे तो प्याज ज़्यादा पानी छोड़ देगी, इसलिए इसको मीडियम फ्लेम पर ही भूनें ताकि ये ज़्यादा पानी ना छोड़े और अच्छे से पक जाए। और अब प्याज भी यहाँ पर अच्छे से भुन गई है। अब हमें इसको ढककर तीन से चार मिनट के लिए पकने देना है। तो अब कढ़ाई का ढक्कन लगा देते हैं और चार से पाँच मिनट तक हम इसको पकाएंगे और बीच में एक से दो बार हम इसको ढक्कन हटाकर चला लेंगे। और ये देखिए सब्जी का कितना अच्छा टेक्सचर हो गया है और कितनी क्रंची क्रंची सब्जी हमारी लग रही है। चलिए एक बार आलू को भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितनी आसानी के साथ आलू भी कट गया है, अच्छे से पक गए हैं आलू भी सब्जी के साथ। और अब सब्जी को हमें खुले ही दो से तीन मिनट तक भून लेना है ताकि इसके अंदर का जो मॉइस्चर है वो सब खत्म हो जाए। ये देखिए हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है और कितनी अच्छी सब्जी बनकर तैयार हुई है। और अब यहाँ पर हम इसमें एक चौथाई चम्मच Garam Masala डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। लास्ट में Garam Masala डालने से सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और देखिए हमारी सब्जी अब बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज आप तक पहुंच सकें। Thank you.